हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK2020 YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज है 12 जनवरी 2020 और सभी बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। तो प्लीज दोस्तों यह वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखिएगा। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और आज के वीडियो के क्वेश्चन की PDF File नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक रख दी है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में खेलो इंडिया खेल प्रतियोगिता का उद्घाटन किसने किया? तो हाल ही में खेलो इंडिया इस खेल प्रतियोगिता का उद्घाटन किया है सर्बानंद सोनोवाल ने। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। तो आपके दिमाग में तुरंत क्वेश्चन उठना चाहिए कि सर्बानंद सोनोवाल किस राज्य के मुख्यमंत्री है, वो भी एक क्वेश्चन बनता है। तो वो असम के है। किस राज्य के? असम के, जिन्होंने हाल ही में किरण रिजिजू के साथ मिलकर यह खेलो इंडिया प्रतियोगिता का उद्घाटन किया। तो इन महत्वपूर्ण इवेंट से जुड़े हुए और भी क्वेश्चन बन सकते हैं, वो कौन-कौन से हो सकते हैं? खेलो इंडिया का उद्घाटन रंगारंग समारोह कहां आयोजित किया गया? तो असम के सबसे बड़े शहर गुवाहाटी के सुरसजय स्टेडियम में। कहां पर? गुवाहाटी के सुरुसजय स्टेडियम में यह खेलो इंडिया का रंगारंग उद्घाटन हुआ। और इसीलिए आपको इन क्वेश्चन का आंसर भी पता होना चाहिए। खेलो इंडिया का यह तीसरे संस्करण में दो अतिरिक्त खेल भी जुड़ गए हैं। वो अतिरिक्त खेल कौन से हैं जो हाल ही में इसमें पहली बार नए शामिल किए गए हैं? तो वो दो खेल है साइकिलिंग और लॉन बॉल्स। आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं साइकिल्स और लॉन बॉल्स इस खेलो इंडिया इवेंट में पहली बार शामिल किए गए हैं। और केंद्रीय खेल मंत्री कौन है? किरेन रिजिजू। और यहां हम बात करते हैं इस असम के सबसे बड़े शहर यानी कि गुवाहाटी की। तो यहां मैं आपको बता दूं असम के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन भी होनी चाहिए। असम की कैपिटल का नाम क्या है? दिसपुर। लेकिन सबसे बड़ा शहर का नाम है गुवाहाटी और गुवाहाटी में ही उच्च न्यायालय यानी कि हाईकोर्ट स्थित है। असम के हाल ही के राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी। आप यहां इमेज में देख सकते हैं ना। और असम के हाल ही के सीएम, हाल ही में मैंने बताया सर्बानंद सोनोवाल। और असम से जुड़े हुए मोस्ट इंपोर्टेंट तीन राष्ट्रीय उद्यान है, उसी में से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जैसा कि एक शिंगी गैंडा कहां पाया जाता है? असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में एक शिंगी गैंडे को पाया जाता है। और मानस नेशनल पार्क कहां पर स्थित है? वो भी असम में स्थित है। और एक नया राष्ट्रीय उद्यान जिसका नाम है औरंग राष्ट्रीय उद्यान, वो भी असम में स्थित है। और यहां मैं आपको मैप की ओर ले चलूं तो यहां पर है हमारा पूर्वोत्तर स्टेट।
असम। और असम किन किन स्टेट से जुड़ा हुआ है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है दोस्तों। और हमारा यह एक क्वेश्चन से जुड़ी इंपॉर्टेंट बात मैंने आपके सामने रखी और हमारा यह तरीका यानी कि एजुकेशनल कोरियोग्राफी हमारी अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस धार्मिक संप्रदाय द्वारा एपिफेनी त्योहार मनाया गया? तो आप शायद पहली बार इस त्योहार का नाम सुन रहे हैं, तो याद रखिए एपिफेनी त्योहार है वो ईसाई धर्म द्वारा मनाया जाता है। और यहां आप देख सकते हैं एपिफेनी त्योहार मना रहे हैं इस ईसाई धर्म के लोग, और इसलिए इस क्वेश्चन का सी आंसर सही है। और एपिफेनी त्योहार हमारे भारत देश में किन किन राज्यों में मनाया जाता है तो वो भी एक क्वेश्चन बनता है। हाल ही में एपिफेनी त्योहार भारत के गोवा और केरल में मनाया गया। कहां पर? गोवा और केरल में। और गोवा की बात करें तो इस त्योहार को गोवा में पुर्तगाली भाषा में फेस्टा डोस रिस और केरल के कुछ हिस्सों में श्री एक के देन्हा नाम से जाना जाता है। और क्रिसमस और ईस्टर के बाद एपिफेनी त्योहार सबसे पुराना एवं प्रमुख त्योहार है, यानी कि क्रिसमस, यानी कि हम क्रिसमस 25 दिसंबर को मनाते हैं और उसके 12 दिन यानी कि 6 जनवरी तक यह हाल ही में मनाया जाता है। तो 6 जनवरी को यह एपिफेनी फेस्टिवल हाल ही में मनाया गया। कहां पर? गोवा और केरल में। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहा नलबाना पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो जब सर्दियों की मौसम स्टार्ट होती है तो कई सारे विदेशी पक्षी यहाँ इस नलबाना पक्षी अभ्यारण्य में आते हैं और जब सर्दी की मौसम खत्म होने के बाद वो चले जाते हैं। तो इसी तरह के हाल ही के कई सारे पक्षियों की प्रजातियां हाल ही में भारत के दौरे पर है। तो यह नलबाना पक्षी अभ्यारण्य में आएंगे और वो स्थित है ओडिशा में। कहां पर? ओडिशा में। और इसीलिए इस क्वेश्चन का सी आंसर सही है। और नलबाना पक्षी अभ्यारण्य के बारे में मैं आज आपको डिटेल में समझा रहा हूं। तो देखिए, नलबाना पक्षी अभ्यारण्य या तो नलबाना द्वीप इस वर्ष यहां प्रवासी पक्षियों की 102 प्रजातियां के लगभग चार लाख छह हजार तीन सौ अड़सठ पक्षी पहुंच रहे हैं। और यहां आप देख सकते हैं यह हाल ही में नलबाना द्वीप, तो यह द्वीप ओडिशा की सबसे बड़ी खारे पानी की झील जिसका नाम है चिल्का, और चिल्का के सेंटर में यह स्थित है नलबाना द्वीप। और यहां पर ही नलबाना पक्षी अभ्यारण्य है और यहां कई सारे विदेशी पक्षी हाल ही में यहां आए हैं। आप यहां इमेज में देख सकते हैं। तो देखिए, ओडिया भाषा में नलबाना का अर्थ घास से ढका द्वीप होता है और यहां आप देख सकते हैं घास से ढका यह द्वीप, और वहां पर हाल ही में पक्षी आए। तो मैं आपको मैप की ओर ले चलूं क्योंकि मैप के जरिए समझाना काफी अच्छा होता है और हमारे दिमाग में भी लंबे समय तक याद रहता है। तो देखिए, यह पहले तो आप चिल्का लेक को, तो यह चिल्का एक लगुन है, यानी कि समुद्री और खारे पानी से बना हुआ यह सबसे बड़ा खारे पानी की झील जिसका नाम है चिल्का। और चिल्का में यहाँ जो सेंटर में है वो है नलबाना आइसलैंड। और यहाँ पर हाल ही में यह बात आई है सामने, तो देखिए नलबाना पक्षी अभ्यारण्य या नलबाना द्वीप ओडिशा की चिल्का झील के बीच में स्थित है और मानसून ऋतु में झील में जल की अधिकता के कारण यह द्वीप डूब जाता है। लेकिन हाल ही में जब सर्दियों की सीजन स्टार्ट हुई तो यहाँ पानी कम हुआ और यहाँ पर घास उगने लगा और यहाँ पर कई सारे विदेशी पक्षी आए। और जब हम बात करते हैं ओडिशा की, तो ओडिशा के बारे में मैंने कई बार आपको बताया है, लेकिन आप मेरे साथ रिवाइज कीजिए क्योंकि रिवाइज करने से आपको काफी अच्छे तरीके से और लंबे अरसे तक आपको याद रहता है। तो ओडिशा का गठन कब हुआ? 1 अप्रैल 1936 को ओडिशा का गठन हुआ और इसी दिवस को उत्कल दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। किस दिवस को? 1 अप्रैल को। और ओडिशा की कैपिटल का नाम है भुवनेश्वर। ओडिशा के हाल ही के राज्यपाल है गणेशी लाल। ओडिशा के हाल ही के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक। और ओडिशा का प्रसिद्ध लोक नृत्य है ओडिसी, आप यहाँ इमेज में देख सकते हैं। और यहाँ एक समुद्री तट पर एक द्वीप भी स्थित है जिसका नाम है व्हीलर द्वीप, जिसे नाम बदल दिया गया और नाम रखा गया अब्दुल कलाम द्वीप। अगला क्वेश्चन, हाल ही में मिनती मिश्रा का निधन हो गया, वे किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना थी? तो हाल ही में मिनती मिश्रा का निधन हो गया, वो हमारे भारत देश के एक प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य जिसका नाम है ओडिसी, ओडिसी की एक प्रसिद्ध नृत्यांगना थी मिनती मिश्रा, जिसका हाल ही में निधन हो गया है। और इसलिए इस क्वेश्चन का बी आंसर सही है। और जब ओडिसी की बात आई तो मैंने इनसे पहले ही क्वेश्चन में आपको बताया ओडिशा का लोक नृत्य क्या है, ओडिसी, जिसकी यह प्रमुख नृत्यांगना थी। नाम क्या है? मिनती मिश्रा। तो यहां मैं उनके बारे में बताऊं तो मिनती मिश्रा का जन्म 1929 में ओडिशा के कटक में हुआ और ओडिसी नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना थी मिनती मिश्रा। और 2012 में हमारी उस वक्त उस वक्त के राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल ने उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया। ऑल इंडिया रेडियो में एक ए ग्रेड कलाकार थी मिनती मिश्रा और संगीत प्रभाकर खिताब की विजेता भी यह मिनती मिश्रा रही है। और यहाँ एक प्रसिद्ध हमारे शास्त्रीय नृत्य की बात आई जिसका नाम है ओडिशी शास्त्रीय नृत्य। तो मैंने 5 जनवरी के करंट अफेयर में भी यह बात बताई थी और हमारी कला और संस्कृति के लिहाज से आपकी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की एग्जाम हो या तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की एग्जाम हो, तो इससे जुड़े हुए कई सारे क्वेश्चन हमारे सामने आते हैं। तो यहां आपको इस नृत्य के बारे में याद रखना चाहिए। ओडिशी शास्त्रीय नृत्य ओडिशा में प्रचलित है। ओडिशी नृत्य में भगवान कृष्ण के बारे में प्रचलित कथाओं के आधार पर नृत्य किया जाता है और इस नृत्य में प्रयोग होने वाले छंद संस्कृत नाटक गीत गोविंदम से लिए गए हैं। और इस नृत्य से जुड़े प्रमुख कलाकार कौन-कौन से हैं? तो सोनल मानसी, कुमकुम मोहंती, माधवी मुदगल और अदिति, जो इस ओडिशी के जाने माने नृत्यकार हैं। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में विंग्स इंडिया 2020 कहां आयोजित किया जाएगा? तो हाल ही में विंग्स इंडिया 2020 का आयोजन किया जा रहा है हैदराबाद में और इसलिए इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। और आपके दिमाग में क्वेश्चन है कि यह विंग्स इंडिया 2020 क्या है? तो यह एक international exhibition and conference on civil aviation है विंग्स इंडिया 2020, जो हाल ही में हैदराबाद में आयोजित होने जा रहा है। तो उसी के बारे में मैं बता दूं कि विंग्स इंडिया 2020 नागर विमानन क्षेत्र में अंतरराष्ट्रीय प्रदर्शनी और सम्मेलन है और इसका आयोजन इस साल हैदराबाद में 12 से 15 मार्च तक किया जाएगा। और इसका उद्देश्य क्या है इस प्रदर्शनी का? तो अंतरराष्ट्रीय यातायात में बढ़ावा देना इस प्रदर्शनी का उद्देश्य है। तो एक और क्वेश्चन बनता है कि हरदीप सिंह पुरी कौन है? वो हमारे हाल ही के नागर विमानन मंत्री है। कौन? हरदीप सिंह पुरी। और यह आयोजित किया जा रहा है 12 से 15 मार्च 2020 तक बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में। छठा क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया है 12 जनवरी। जी हां दोस्तों, आज ही 12 जनवरी है और आज के दिवस को हम नेशनल यूथ डे यानी कि राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं और इसीलिए इस क्वेश्चन का डी आंसर सही है। और जब हम स्वामी विवेकानंद जी को याद करते हैं तो उन्हीं की याद में यह दिवस मनाया जाता है। तो इन मोस्ट इंपोर्टेंट डे से जुड़े हुए कई सारे क्वेश्चन हमारे सामने हैं। प्लीज दोस्तों ध्यान से देखिएगा कि प्रति वर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस क्यों मनाया जाता है।
स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस के अवसर पर हर साल 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और एक क्वेश्चन, राष्ट्रीय युवा दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है? स्वामी विवेकानंद के महान विचारों के प्रति जागरूकता फैलाना इस दिवस मनाने के पीछे का पर्पज है। और राष्ट्रीय युवा दिवस कब से मनाया जाता है वो भी एक क्वेश्चन बनता है। तो 1985 से प्रति वर्ष 12 जनवरी को यह राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और जब बात आती है स्वामी विवेकानंद जी का, तो इसका एक खूबसूरत कोट है, वो मुझे बहुत पसंद है। यहां मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। आप भी आज कोई नया संकल्प लेकर इस आपके जीवन में एक अहम मुकाम पर पहुंचने के लिए हम उम्मीद करते हैं। तो दोस्तों ये देखो, उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। तो स्वामी विवेकानंद जी का यह कथन हमारे युवाओं को प्रोत्साहित करने वाला है और आपके जीवन में भी यह चेंज ला सकता है यदि आपने दिल में उतार लिया तो। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय युवा उत्सव के 23वें संस्करण का आयोजन कहां किया जाएगा? तो हाल ही में 23वें संस्करण का आयोजन किया जा रहा है दोस्तों उत्तर प्रदेश में। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। और इसीलिए इस क्वेश्चन का ए आंसर सही है। और राष्ट्रीय युवा उत्सव तो हाल ही में स्वामी विवेकानंद से ही जुड़ा हुआ यह क्वेश्चन है। तो नेशनल यूथ फेस्टिवल हाल ही में 12 जनवरी से लेकर 16 जनवरी तक आयोजित किया जाएगा और वो भी उत्तर प्रदेश में। लेकिन उत्तर प्रदेश में कहां पर, वो भी एक क्वेश्चन बनता है ना दोस्तों, तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। तो राष्ट्रीय युवा उत्सव के 23वें संस्करण का आयोजन कब किया जाएगा? 12 जनवरी से लेकर 16 जनवरी 2020 के दौरान किया जाएगा। और राष्ट्रीय युवा उत्सव का आयोजन किसने किया है? तो युवा मामले व खेल मंत्रालय तथा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मिलकर यह राष्ट्रीय युवा उत्सव का आयोजन किया गया है। और इस साल के राष्ट्रीय युवा उत्सव की थीम क्या रखी गई है? फिट यूथ फिट इंडिया। क्या थीम रखी गई है? मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, फिट यूथ फिट इंडिया, जो इस साल के राष्ट्रीय युवा उत्सव की थीम रखी गई है। और राष्ट्रीय युवा उत्सव का आयोजन कब से किया जा रहा है? 1995 से यह राष्ट्रीय युवा उत्सव मनाया जाता है। आठवां question, India's energy policy report अनुसार भारत अपनी आवश्यकता का कितने प्रतिशत तेल आयात करता है? तो हाल ही में एक रिपोर्ट हमारे सामने आई है एनर्जी पॉलिसी ऑफ इंडिया की, और इसके तहत हमारा भारत देश जो विदेश से 80% तेल की आयात करता है, और इसलिए इस क्वेश्चन का ए आंसर सही है। और हम बात करते हैं हाल ही के इस रिपोर्ट की। तो पहले तो आप ये देखिए, आईईए, जिसके द्वारा हाल ही में नीति आयोग के साथ मिलकर यह रिपोर्ट सामने आई। तो 10 जनवरी 2020 को अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने इंडिया रिपोर्ट 2020 नीति आयोग के साथ मिलकर लॉन्च की है। 2020 के मध्य तक भारत की तेल की जो मांग है वो चीन से भी ज्यादा हो जाएगी, यह रिपोर्ट में कहा गया है। और 2024 तक भारत की तेल की मांग 6 मिलियन बैरल प्रतिदिन पहुंच जाएगी, जो हाल ही में साढ़े चार मिलियन बैरल की है। और इससे जुड़े हुए रिपोर्ट से जुड़े हुए अहम सेंटेंस, तो चीन और अमेरिका के बाद भारत तेल का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है। भारत अपनी आवश्यकता का 80% तेल आयात करता है और भारत विश्व का चौथा सबसे बड़ा तेल शोधक देश है। और लास्ट में मैं फिर से आपको रिवाइज कराई दूं, आईईए का पूरा नाम क्या होता है? इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, जिसके द्वारा हाल ही में यह आंकड़े हमारे सामने आए। नौवां क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र और राष्ट्रीय साइबर अपराध सूचना पोर्टल का उद्घाटन किसने किया? तो हाल ही में जब इंटरनेट यूजर्स के काफी संख्या में मात्रा बढ़ रही है तो साइबर क्राइम और साइबर सिक्योरिटी ये दो मोस्ट इंपोर्टेंट हमारे सामने खतरे हैं। तो इसीलिए हाल ही में यह भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र और राष्ट्रीय साइबर अपराध सूचना पोर्टल का उद्घाटन हमारे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किया और इसीलिए इस क्वेश्चन का डी आंसर सही है। और बात करते हैं इस पोर्टल की, तो एक क्वेश्चन और बन गया, राष्ट्रीय साइबर अपराध सूचना पोर्टल का नाम क्या है? नाम है W W W dot cyber crime dot G O V dot in. तो यहां मैं आपसे डब्ल्यू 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 का पूरा नाम पूछना चाहूंगा। आपका सब्जेक्ट कंप्यूटर है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। एक और क्वेश्चन बनता है, अत्याधुनिक साइबर अपराध समन्वय केंद्र के निर्माण पर कितने रुपए की लागत आई है? तो 416 करोड़ रुपए की लागत इसे बनाने में आई है, इसके निर्माण में आई है और जिसका उद्घाटन किया है हमारे गृह मंत्री अमित शाह ने। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में अम्मा वोडी योजना किसने लॉन्च की? तो अम्मा वोडी योजना हाल ही में लॉन्च की है आंध्र प्रदेश की सरकार ने और इसीलिए इस क्वेश्चन का सी आंसर सही है। और आंध्र प्रदेश की बात आई ही तो आंध्र प्रदेश के chief minister Y S R Jagan Mohan Reddy ने इस अम्मा वोडी योजना को लॉन्च की। तो देखिए, यह आंध्र प्रदेश सरकार के 9 फ्लैगशिप कार्यक्रमों में से एक है और इस योजना का लाभ कक्षा 1 से लेकर 12 तक के स्कूली छात्रों को मिलेगा और इसमें निजी तथा सरकारी सभी स्कूल शामिल होंगे। और इस योजना का उद्देश्य निर्धनता रेखा के नीचे रह रहे लोगों के बच्चों की पढ़ाई में सहायता करना है और 75% इसमें प्रेजेंट स्कूल में रहना होगा छात्र को और यदि रहा तो उसे 15,000 रुपये की सहायता दी जाएगी। और आंध्र प्रदेश की बात आई तो आंध्र प्रदेश की हाल ही की कैपिटल हैदराबाद है, लेकिन आने वाले वर्षों में आंध्र प्रदेश की कैपिटल हो जाएगी अमरावती, जो एक पूर्ण आयोजित तरीके से निर्मित शहर होगा। और आंध्र प्रदेश का गठन कब किया गया? 1 नवंबर 1956 को। लेकिन आंध्र प्रदेश भाषा के तौर पर अलग होने वाला पहला स्टेट था। और इसके हाल ही के राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। और आंध्र प्रदेश के हाल ही के सीएम कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और यहाँ आप मैप में देखिए, यह है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में यहाँ पर तमिलनाडु, कर्नाटका, तेलंगाना और यहाँ पर छत्तीसगढ़ और ओडिशा से जुड़ा हुआ है यह आंध्र प्रदेश। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में समाज सेवा के लिए राष्ट्रीय मुप्पावरापु पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? लेकिन यहां आपको जो यह नया शब्द दिख रहा है वो हमारे एम वेंकैया नायडू के एम से जुड़ा हुआ है, मुप्पावरापु पुरस्कार। तो हाल ही में राष्ट्रीय मुप्पावरापु पुरस्कार प्रदान किया है डॉक्टर गुट्टा मुनिरत्नम को, और इसलिए इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और इस पुरस्कारों की घोषणा हैदराबाद में मुप्पावरपु फाउंडेशन की 10वीं वर्षगांठ और संक्रांति उत्सव के उपलक्ष्य में की गई और वहां पर एम वेंकैया नायडू भी मौजूद थे। तो हाल ही में यह पुरस्कार दो व्यक्तियों को दिया गया विभिन्न कैटेगरी में। तो देखिए, प्रख्यात कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को Muppavarapu Venkaiah Naidu national award for excellence के लिए चुना गया और सामाजिक कार्यकर्ता ऐसे डॉक्टर गुट्टा मुनिरत्नम को समाज सेवा के लिए मुप्पावरापु राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया। तो यहाँ दोनों के नाम आपको याद रखना है। हमारे डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जो हमारे एक कृषि वैज्ञानिक है और इसी के साथ डॉक्टर गुट्टा मुनिरत्नम जो एक सामाजिक कार्यकर्ता है। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में आग के कारण 6 मिलियन हेक्टेयर भूमि प्रभावित हुई? तो हाल ही में 6 मिलियन हेक्टेयर भूमि प्रभावित हुई है इस आग के कारण और वो अभी भी जल रही है, बुझने का नाम ही नहीं ले रही है। तो दोस्तों यह आग कहां पर लगी है? ऑस्ट्रेलिया कंट्री में, और इसलिए इस क्वेश्चन का डी आंसर सही है। और जब बात आती है ऑस्ट्रेलिया की तो पहले तो आप मैप में देखिए, ए है ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया वो यहां पर है दक्षिणी ध्रुव में, यहां पर स्थित है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है यह ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल का नाम क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के हाल ही के प्राइम मिनिस्टर कौन है? Scott Morrison.
तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में कृषक भारती कोऑपरेटिव लिमिटेड का चेयरमैन किसे चुना गया? यानी कि क्रिपको का हाल ही का चेयरमैन चुना गया है चंद्रपाल सिंह यादव को, और इसलिए इस क्वेश्चन का ए आंसर सही है। और चंद्रपाल सिंह यादव जो राज्यसभा से एक सांसद है, उन्हीं को हाल ही में क्रिपको का चेयरमैन बनाया गया है। तो ए देखिए आप इमेज में, उन्हीं को हाल ही में यानी कि चंद्रपाल सिंह यादव को जुलाई 1999 से मई 2010 तक और फिर 2015 से लेकर अभी तक क्रिपको का अध्यक्ष बनाया गया है। और याद रखिए क्रिपको का पूरा नाम क्या होता है? तो कृषक भारती कोऑपरेटिव लिमिटेड क्रिपको का पूरा नाम होता है, और जिसके हाल ही के चेयरमैन बन गए हैं चंद्रपाल सिंह यादव, जो हमारे एक राज्यसभा से सांसद है। चौदह क्वेश्चन, विश्व बैंक मतानुसार वित्त वर्ष 2020 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहेगी? तो हाल ही में वर्ल्ड बैंक का एक रिपोर्ट सामने आया और उन्होंने भारत की जो जीडीपी है उसका अंदाज लगाया है कि 2020 में भारत की जीडीपी 5% रहेगी, और इसीलिए इस क्वेश्चन का बी आंसर सही है। और जब बात करते हैं वर्ल्ड बैंक की तो आप ये लोगो देखिए, ये है वर्ल्ड बैंक का ऑफिशियल लोगो। और वर्ल्ड बैंक का उद्देश्य क्या है? सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना। और विश्व बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? वॉशिंगटन डीसी में। विश्व बैंक की स्थापना कब हुई? जुलाई 1944 में विश्व बैंक की स्थापना हुई। और विश्व बैंक के हाल ही के अध्यक्ष कौन है? डेविड मालपास। और विश्व बैंक की हाल ही की एमडी एंड सीएफओ जो भारतीय मूल की अंशुला कांत को नियुक्त किया गया है। और विश्व बैंक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो working for a world free of poverty, यानी कि विश्व को गरीबी से मुक्त करने के उद्देश्य से यह वर्ल्ड बैंक कार्य करता है। पंद्रहवां क्वेश्चन, अंतरराष्ट्रीय नौसेना अभ्यास मिलन कहां आयोजित किया जाएगा? तो लगभग लगभग 41 देशों को इसमें न्योता भेजा गया है और इसी तरह का एक नौसेना अभ्यास जिसका नाम है मिलन, वो आयोजित किया जाएगा विशाखापत्तनम में। और इसलिए इस क्वेश्चन का डी आंसर सही है, विशाखापट्टनम। तो यहां आप इस हमारे नौसेना अभ्यास के बारे में जानिए कि अंतरराष्ट्रीय नौसेना अभ्यास मिलन 2020 स्थान कहां पर? विशाखापट्टनम में। कब आयोजित किया जाएगा? मार्च 2020 में। अभ्यास का विषय क्या रखा गया है? तो इस युद्ध अभ्यास का थीम रखी गई है सिनर्जी अक्रॉस the seize, जो इस अभ्यास की थीम है। और इस अभ्यास का उद्देश्य क्या है? तो विदेशी मित्र नौसेनाओं के बीच अभ्यास के दायरे और जटिलता में वृद्धि करना और समुद्री क्षेत्र में सर्वोत्तम अभ्यास करना, जो इस मिलन 2020 का उद्देश्य है। और हम पहुंचते हैं कल के वीडियो के क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में शहरी वनीकरण को बढ़ावा देने के लिए मियावाकी पद्धति को किसने अपनाया है? तो भारत देश के स्टेट केरल ने इस मियावाकी पद्धति को अपनाया है, जो जापान में एक सक्सेसफुल मॉडल रही थी यह मियावाकी पद्धति, और इसी के जरिए शहरी वनीकरण किया जा रहा है केरल में। और इसलिए इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही था, केरल। और सभी को सही आंसर देने के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में सुर्खियों में रहे बिगली शब्द का अर्थ क्या होता है? तो डोनाल्ड ट्रंप जब चुनाव आने वाला है अमेरिका में, और अमेरिका में जब चुनाव आने वाला है तो डोनाल्ड ट्रंप ने अपने कई सारे भाषणों में इस बिगली शब्द का प्रयोग किया। तो यहां पर चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और उसी में से आपको चॉइस करना है कि बिगली शब्द का सही अर्थ क्या होता है और आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर देना मत भूलिएगा। और क्वालिटी की दृष्टि से हमारा यह वीडियो कैसा लगा प्लीज आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के जरिए आपके दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि हाल ही में एक नया सॉन्ग आया है और उसी में एक लास्ट सेंटेंस है, मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा। तो आप हमारी एक छोटी सी हेल्प करना मत भूलिएगा। कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।